हेलो फ्रेंड्स, मैं reshutyagi आज आपको शर्ट वाले कॉलर की cutting करना और उसको सिलना दोनों ही बताऊंगी। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल तरीके से ये कॉलर मैंने बनाया है। इसको बनाने के लिए आप एक सिंपल, जिस तरह से आपका ये ब्लाउज़ है, इसमें सिंपल प्लेटें डली हुई हैं, जिप लगी हुई है, तो उनको आपको किस तरह से करना है। देखिए, ये मैंने इसकी लंबाई, जितने आपको लंबाई चाहिए आप वो लेंगे, और जैसे आप कॉलर लगाते हैं उसी तरह से इसकी, फ्रेंड्स वीडियो में थोड़ा कम दिखाई दे रहा है लेकिन मैं ऐसे ही आपको बताती हूँ, सात इंच का मैंने इसको तैयार रखा है। तो ये मेरा इस तरह से मुझे जिप लगानी है, तो जिप लगाने के लिए अंदर मैंने एक सिंपल कपड़ा करके और उसको जिप को अटैच कर दिया है इस तरह से। यहाँ पर मैंने इसमें सिंपल प्लेटें भरी हुई हैं, जैसे आप सिंपल ब्लाउज में डालते हैं सेम उसी तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, ये एक गोल गला तीन इंच का और उसमें मैंने we cut दिया हुआ है। देखिए, ये यहाँ से तीन इंच इसका we cut है और ये तीन इंच का ऊपर गला है। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग करेंगे, छः इंच या सात इंच, इसी तरह से ही आप। अब ये सिंपल पीछे का है, इसको आप ऐसे ही अटैच कर दीजिए। जब हम इसके कंधे सिल देंगे तो देखिए फ्रेंड्स, ये ऊपर पीछे का तरफ जो है वो एक इंच की cutting है गोलाई में, और आगे का ये जो मैं नाप रही हूँ इसको मैंने इस तरह से साढ़े तीन इंच पे cutting की थी और ये इस तरह से इसको राउंड में नापा तो ये सात इंच हो गया। सात इंच के लिए आप डबल बुकरम लेंगे जिस पे आप सात इंच पे निशान लगाएंगे। एक या डेढ़ इंच आप एक्स्ट्रा लेंगे। ये तीन इंच इसकी चौड़ाई है, आपका मन है आप थोड़ा और चौड़ा कॉलर चाहते हैं तो साढ़े तीन कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसको डेढ़ इंच लेंगे और इस तरह से इसको तिरछा कर देंगे, क्योंकि आपने देखा होगा फ्रेंड्स सिंपल शर्ट का कॉलर है ये, इसमें कुछ नहीं करना आपको। यहाँ से इसको इस तरह से, तो ये आपका ऊपर का और ये नीचे का, ठीक है। ऊपर के में एक्स्ट्रा आया है, नीचे के में हमारा उतना ही था जितना हमें चाहिए। अब इसको बनाने के लिए सिंपल कपड़े पे आप इसको इस तरह से रखेंगे। यहाँ पर आप इस तरह से सिलाई लगा देंगे मोड़ के, ये देखिए सीधी सिलाई लगाएंगे। सीधी सिलाई लगाने के बाद आप इसको इस तरह से डबल करेंगे। जिधर मैंने मोड़ा है उधर सिलाई नहीं लगाएंगे। यहाँ से तिरछा इस तरह से एक एक पॉइंट आप छोड़ देंगे। ये देखिए इस तरह से इधर यहाँ तक। ये मैंने इस तरह से शर्ट का ये कॉलर तैयार कर दिया है सिंपल तरीके से। इसमें आप इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे, आप प्रेस की सहायता से इसको जमा सकते हैं। इसको इस तरह से फोल्ड कीजिए, सेंटर पॉइंट लगाइए। फ्रेंड्स, सेंटर पॉइंट आपको कपड़े में लगाना है, जो मुड़ा हुआ है उसमें कट नहीं करना है। ये देखिए, एक कपड़े में मैंने कट लगा दिया है। इसके बाद अब आपका ये इस तरह से आपका ये कॉलर है। फ्रेंड्स, आप देखिए शेप देख रहे हैं ना, ये साढ़े तीन इंच है और ये जो नीचे है ये आपका साढ़े तीन इंच ये है। तो इस तरह से मुझे ऊपर कॉलर चाहिए और मैंने इतना ओपन रखा है, उसके नीचे मैंने जिप लगाई है। तो यहाँ से यहाँ तक आप इसको इस तरह से सिलेंगे, सेम यही तरीका इधर की तरफ करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें आपकी जो फिनिशिंग आएगी वो इधर अंदर की तरफ आएगी। ये देखिए, जो और कॉलर होते हैं उसमें बाहर की तरफ आती है, लेकिन इसमें अंदर की तरफ फिनिशिंग रहेगी। इस तरह से आप करेंगे और आप सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगने के बाद ये आपका इस तरह से कॉलर रेडी हो गया है। तो बहुत ही इजी तरीके से, सिंपल तरीका है। कोई भी गले का डिज़ाइन आप बनाएंगे, आप जिप लगाइए, आप हुक आई लगा सकते हैं। तो मैंने तो जिप लगा के सिंपल तरीके से इसको बनाया है, आप भी इसी तरह से ही ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। और ये देखिए, आप मुझे कमेंट्स में बताइए मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। मेरे वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। नमस्कार।